नमस्कार दोस्तों मैं विएक और आप देखरें कि विजी टेक पाया है यूटूब चैनल दोस्तों जब भी हम रोड पर दाते हैं तो हमें वाया पर सपेद और पीली लाइने नजर आती हैं दोस्तों इन लाइनों का बहुत से मतलब होते हैं और आप इस शुरुक्सा की दस् हैं तो सबसे पहले बात करते हैं एस सॉलिट राइन का मतलब होता है कि आप जिस हिस्से में चल रहे हैं दूसरी लाइन के अंदर विल्कुल भी नहीं जाना है तो यह सोलिट सपेद लाइन का मतलब दूसरी है दोस्तों सपेद टूटी लाइन सपेद टूटी लाइन का मतलब होता है कि दोस्तों आप अपनी लेन बदल सकते हैं पर दूसरी गाड़ियों को कोशन देखकर यानि कि आप जब भी लोटेट लाइन आती है तो आप अपने लेन बदल सकते हैं लेकिन सामने ये देखना होता है कि गाड़ी सामने से कोई आ रही है या फिर नहीं बात करते हैं Solid Pili Line की Solid Pili Line ये संकेत देता है कि आप दूसरी गाड़ियों को Overtake कर सकते हो लेकिन ये ध्यान में रखना होगा कि ये Solid Pili Line क्रोस नहीं होनी चाहिए साथ इसका मतलब अलग-अलग राजियों में अलग-अलग हो सकता है जैसा कि दोस्तों हमारे रास्तान के अंदर Pili Line में रहकर दूसरी गाड़ियों को Overtake नहीं कर सकते हैं अब बात करते हैं दो Pili Line की वोड़ पर दो Pili Line दिखे तो आप इन दो Pili Line को पास नहीं कर सकते हैं अब बात करते हैं Solid Pili Line और 2T Pili Line तोलिट पिली लाइन के साथ साथ टूटी पिली लाइन भी होती हैं तो इसका मतलब है कि आप टूटी पिली लाइन की तरफ अपनी गाड़ी चला सकते हो तो आप ओटेक कर सकते हो पर अगर आप सोलिट पिली लाइन की तरफ गाड़ी चला रहे हैं तो आप एसा नहीं कर सकते हैं, आप उसको overtake नहीं कर सकते हैं दोस्तों उम्मेद करता हूँ आप आप जान गे होगे की शड़क पर जो पीली और सफेद लाइने होती हैं का मतलब क्या होता है और आपके लिए यह आपके लिए यह कितना महत्रपून है तो दोस्तों अगर यह विलिए आपको पसंद आया तो प्लिद लाइक जरू कर दीजिए धनेवा दोस्तों